शिल्पा ने की अवनाश की बिचिंग रजट और करन के साथ मिलकर छिपाया राशन जी हादर असल हम बात कर रहे हैं कलर्स टीवी शो पिक बॉस सीजन 18 कीज जहां की हमने देखा कि किस तरीके से शिल्पा और अवनाश के बीच में शुरुआती दौर से ही अनबन है और अवनाश के लिए शिल्पा के मन में खटास साफ नजर आई यहाँ पर शिल्पा सभी घरवालों से परे अवनाश की बिचिंग करते वे रजट और करन के साथ दिखाई पड़ी कही न कहीं अवनाश के पीट पीचे सिल्पा अवनाश को भला बुरा कहती हैं और अवनाश के बरताओ पर भी सवलाद खड़े करते वे नजर आती हैं शिल्पा का कहना है कि अवनाश की हरकती बहुत ही जदा नीची तब्दे के लोगों की तरह है अवनाश ने राशन छिपाया था और दाल भी सिल्पा को नहीं दी थी ऐसे में शिल्पा की ये सारी बाते सुनकर रजट और करन भी शिल्पा की बातों से अग्री करते वे नजर आते हैं यहाँ तीनों ही कंटेस्टेंट मिलकर अवनाश की बैक बीचिंग करते वे नजर आते हैं और कहीं अवनाश को काफी भला बुरा भी कहते वे दिखाई पड़ते हैं वहीं दूसरी तरफ शिल्पा और रजद करन मिल कर कही न कहीं अवनाज का सारा राशन छिपादीनी की बात कहते हैं यहार रजद का कहना है कि भले ही बोलोगा के लिए खाना बनाकर ना खाए लेकिन बागी किसी को भी नहीं खाने देंगे यहां तक कि अवनाश को भी भूखा रखने का प्लान बनाते वे नजरा रहा है रज़त वेल अब देखना होगा काफ़ी दल्चस्पे कि आखिर कार राशन के इस महारा मारी में शिल्पा और अवनाश का रिष्टार पहुचेगा कौन से नए मुकाम तक वेल क्या लगता है आपको अपनी राए हमें कामेंट के जरीए जरूर बताएं साथ ही टालेविजन से जुड़े ऐसे और लेटिस्ट अबडेट्स के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें